Hello dear students, दो दिन पहले RRB JE ने एक अचानक से एक न्यूज दिया जिसमें उन्होंने पब्लिश किया अपनी वेबसाइट पर कि RRB JE का जो सीबीटी वन का एग्जाम है, यानी कि नॉन टेक्निकल सेगमेंट वाला, वो दिसंबर में शेड्यूल है, यानी कि 6 दिसंबर से लेके 13 दिसंबर के बीच में आपका जो सीबीटी वन का एग्जाम है RRB JE के लिए वो हो जाएगा। तो सबसे पहले आप नोटिस को देख लीजिए, RRB JE ने ऑफिशियली अपने वेबसाइट पर अपलोड किया कि जो आपका एग्जाम है जेई का और उस कैटेगरी का, वो आपका 6 दिसंबर से लेकर 13 दिसंबर तक सीबीटी वन यानी कि जो नॉन टेक्निकल सेगमेंट है वो आपका कवर कर लिया जाएगा। अब ऐसे में बच्चों को कुछ कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन वो है कि सर देखिए, दो तरह की कंफ्यूजन है। पहला कंफ्यूजन ये है कि सर अगर हम सिर्फ नॉन टेक्निकल पढ़ते हैं तो हमारा टेक्निकल का सेगमेंट खराब हो जाएगा, क्योंकि नॉन टेक्निकल के बाद आपको ज्यादातर, मुझे लगता है सीबीटी वन के बाद आपको ज्यादा से ज्यादा डेढ़ से दो महीने का समय मिलेगा सीबीटी टू के लिए। तो ऐसे में आपको टेक्निकल पढ़ना भी जरूरी है, नॉन टेक्निकल भी जरूरी है, क्योंकि नॉन टेक्निकल जो है वो सीबीटी वन है और इसी को क्लियर करके आप सीबीटी टू में जा पाएंगे। कुछ बच्चों का कंसर्न ये भी है कि सर हमारा एसएससी जेई का सीबीटी टू का एग्जाम है छह नवंबर को, अब अगर हम टेक्निकल नहीं पढ़ते हैं, टेक्निकल पूरी तरह से छोड़ देते हैं और RRB JE पर फोकस करते हैं तो हमारा टेक्निकल एग्जाम भी खराब हो जाएगा। यानी कि जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज्यादा कश्मकश की है, बहुत सिचुएशन जो है वो बहुत ही ज्यादा स्टेट ऑफ डिलेमा में बच्चे इस समय बैठे हुए हैं। तो बेटा देखिए, मैं आपको एक सिंपल स्ट्रेटजी बता रहा हूं, इसके लिए आपको क्या करना है। देखिए, जो नॉन टेक्निकल का बेटा सेक्शन है, जैसे अब आपका एग्जाम जो है वो छह दिसंबर से तेरह दिसंबर तक है, यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो आज नौ तारीख है, यानी कि रफली आपके पास दो महीने बचे हुए हैं रफली। तो अब नॉन टेक्निकल जो होता है बेटा वो एक दिन का सिलेबस नहीं होता। नॉन टेक्निकल आपको थ्रू आउट द ईयर पढ़ना चाहिए। धीरे धीरे आप एक घंटे ही पढ़ें, दो घंटे पढ़ें, डेढ़ घंटे पढ़ें, बट आपको throughout the year non technical cover करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि नॉन टेक्निकल जो है वो थोड़ा सा याद करने में, कुछ जीएस वगैरह का पोर्शन याद करने में आपको समय लगता है, तो ये थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, मतलब आपको ये डेली करना चाहिए। I would suggest कि आपको ये एक घंटे दो घंटे नॉन टेक्निकल आप डेली ही पढ़ें, ठीक है। फिर भी अब चूंकि एग्जाम आ चुका है नजदीक, तो इसमें क्या करें अब, how to manage tech along with non tech, यानी कि आपको नॉन टेक भी पढ़ना है और ज्यादा सीरियसली पढ़ना है, क्योंकि सीबीटी वन जो है वही आपका मेन स्टेज है, वहीं से आपके अगले स्टेप की शुरुआत होगी। तो सीबीटी वन आपको जरूर क्लियर करना पड़ेगा। तो सीबीटी वन में आप पूरा नॉन टेक्निकल आएगा और टेक्निकल इसके साथ कैसे मैनेज करेंगे, तो मैं आपको कुछ यहाँ पर टिप्स देता हूं कि बेसिकली स्ट्रेटजी आपकी क्या हो सकती है। देखिए बेटा, यहाँ पर आपका जो सीबीटी वन का एग्जाम है, यहाँ पर बेटा आपका जो सीबीटी वन है वो आपका ऑलमोस्ट दो महीने बचा हुआ है, ऑलमोस्ट टू मंथ्स आपके पास है, ठीक है, दो चार दिन कम है, ऑलमोस्ट दो महीने आपके पास है। और ये जो सीबीटी वन है ये बेटा पूरा क्या होगा, नॉन टेक होगा। सीबीटी वन क्या होगा, पूरा नॉन टेक होगा। तो ऐसे में जैसे एक आपको स्ट्रेटजी में ये बता रहा हूं कि जैसे मान लीजिए कि आप डेली, सपोज that ये मैं मान लेता हूं कि आप डेली दस घंटे के अराउंड पढ़ाई कर रहे हैं, मान लीजिए आप डेली टेन आवर्स आप स्टडी कर रहे हैं, क्योंकि अब एग्जाम का टाइम है तो आप स्टडी का टाइम थोड़ा सा बढ़ा ही देंगे ऑब्वियसली। तो ये मैं मानकर चल रहा हूं कि मान लीजिए आप दस घंटे डेली की स्टडी कर रहे हैं, तो I would suggest इस समय आपको ज्यादातर फोकस करना चाहिए नॉन टेक्निकल पार्ट पर, क्योंकि सीबीटी वन आपका थोड़ा सा नजदीक है, तो आप ज्यादातर फोकस करें नॉन टेक पार्ट पर। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि आप टेक पे फोकस ना करें, क्योंकि अगर आप टेक पे फोकस नहीं करेंगे, सिचुएशन स्टेट ऑफ डिलेमा वाली है, यानी कि किंग कर्तव्य विमूढ़ वाली स्थिति है, क्या करें क्या ना करें कुछ समझ में नहीं आ रहा। सो, अगर आप टेक्निकल बिल्कुल ही छोड़ देंगे तो आपका पेपर जो है सीबीटी वन के बाद आपको ज्यादा टाइम मिलने वाला होता नहीं है, तो उस टाइम में आपको बहुत सारे सब्जेक्ट मैनेज करने पड़ेंगे, तो अभी से आपके ऊपर थोड़ा सा उस समय लोड बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो क्यों ना इस लोड को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाए पहले से ही, यानी कि इस दो महीने में अच्छे कुछ मास्टर प्लान्स बनाए जाए, कुछ अच्छे प्लान्स बनाए जाए और तैयारी अच्छे से किया जाए। सो बेटा देखिए, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि ये मेरा पर्सनल सजेशन आपके लिए है कि आप अगर दस घंटे पढ़ाई कर रहे हैं तो I think कि आपको इस समय ऑलमोस्ट सिक्स आवर्स के अराउंड आपको नॉन टेक पढ़ना चाहिए। नॉन टेक में आपका जो भी पार्ट है, जीएस, जीके, इंग्लिश या जो भी रीजनिंग वाला पार्ट है, आप उसको पढ़िए। बाकी फोर आवर्स में आप इस समय टेक पढ़ते रहिए। और इन टेक में आपको करना क्या है, बेसिकली अभी आप टेक के बेसिक बेसिक क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए। टेक की थ्योरी पे मत जाइए, ऐसा नहीं कि आप टेक्निकल आपने पढ़ा पूरी थ्योरी पर डिटेल में चले गए, सिलेबस पढ़ना चालू कर दिया, पूरा कंसेप्ट फॉर्मूले डिराइव करना शुरू कर दिया, तो डेरिवेशन वगैरह इसमें आपको कुछ नहीं करने हैं, आपको बेसिक बेसिक क्वेश्चंस लगाने हैं। अब जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करें, जैसे मान लीजिए कि मैं एक अज्यूम करके चल रहा हूं कि आप 400-500 एमसीक्यू पर डे सॉल्व कर रहे हैं टोटल मिला के, तो आप उसमें से 300 एमसीक्यू सॉल्व कर लीजिए नॉन टेक्निकल के और 150-200 एमसीक्यू आप सॉल्व कर लीजिए टेक्निकल के। तो I would suggest कि आप इस समय 300 प्लस एमसीक्यू सॉल्व कर लीजिए डेली, 200-300 एमसीक्यू सॉल्व कर लीजिए नॉन टेक के। और आप अगर आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है कोई बात नहीं है, आप 100 क्वेश्चन टेक्निकल के सॉल्व कर लीजिए डेली। तो ये रिदम आप मेंटेन अगर रखेंगे तो अगले दो महीने में, जो दो महीने आने वाले हैं, इसमें आप लगभग लगभग अगर आप 300 क्वेश्चन पर डे करते हैं नॉन टेक्निकल सेगमेंट के, तो आप 30 दिन में 9000 क्वेश्चन कर पाएंगे और दो महीने में आप 18000 क्वेश्चन कर पाएंगे। अगर मैं मान लेता हूं आपके पास कुछ, आपके साथ कुछ और सिचुएशन हो गई, कभी तबीयत खराब हो गई, कभी कुछ हो गई, तो 18000 से मैं कम भी कर दूं तो 15000 क्वेश्चन आप आराम से सॉल्व कर लेंगे। अगर आप 300 क्वेश्चन पर डे सॉल्व करते हैं तो at the end of the month, like दो महीने में आप 15000 प्लस क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे आफ्टर टू मंथ। और उस समय आपका नॉन टेक्निकल पोर्शन तो अच्छा हो ही जाएगा, और साथ ही साथ चूंकि आपका टेक्निकल सेगमेंट भी रिदम में है, आप ये भी 100 क्वेश्चन डेली कर रहे हैं, तो आप दो महीने में ऑलमोस्ट 6000 क्वेश्चन कर पाएंगे। दो महीने में ऑलमोस्ट आप 6000 क्वेश्चन कर पाएंगे। इससे फायदा क्या होगा कि आपकी जो कंटिन्यूटी है, आपका जो रिदम है वो बना रहेगा। अदर अदरवाइज अगर इस समय आप नॉन टेक्निकल टेक्निकल बिल्कुल भी लीव कर देंगे, टेक्निकल बिल्कुल ही छोड़ देंगे, तो आपको बाद में बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि टेक्निकल को फिर बाद में कवर करने में टाइम लगता है, सब्जेक्ट ज्यादा है, दस बारह सब्जेक्ट आपके RRB JE के सिलेबस में, फिर आपको वहां पर, अच्छा ये स्ट्रेटजी मैं सिर्फ मैकेनिकल के लिए नहीं बता रहा हूँ, ये स्ट्रेटजी मैं सबके लिए बता रहा हूँ, चाहे कोई भी ब्रांच के बच्चे हों, तो ये आपको फिर टाइम लग जाता है टेक्निकल सब्जेक्ट को कवर करने में, ठीक है। अब बेटा बात यह है कि आप जो नॉन टेक्निकल कवर कर रहे हैं, जैसे आप अब इस समय आपको एक और सबसे बड़ी चीज है कि आप जितने मैक्सिमम मॉक हो सकते हैं जितने मैक्सिमम मॉक टेस्ट हो सकते हैं आप उतने मॉक दीजिए। जैसे आप टेस्ट बुक पे मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो आप जितने मैक्सिमम मॉक टेस्ट हो सके उतने दीजिए। थोड़ा सा आपको कष्ट होगा, थोड़ी सी पीड़ा होगी, लेकिन कोई बात नहीं। कहा जाता है कि जहां पर पेन नहीं होता वहां पर गेन नहीं होता, तो थोड़ी सी पीड़ा आपको सहनी पड़ेगी। अगर आपको लाइफ के बाकी सालों में आराम करना है तो अभी तो थोड़ा सा दर्द बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर बेटा बेसिकली आपको करना क्या है, आप जितने मैक्सिमम मॉक टेस्ट हैं वो अटेम्प्ट करिए। ये आपके लिए बहुत ही जरूरी है और ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। मैक्सिमम मॉक टेस्ट, इससे आपका क्या होगा, जब आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे ना, इससे आपको दो चीजें मिलेंगी। एक तो आप वहां पर अपनी एक्यूरेसी चेक कर पाएंगे और दूसरी बेटा आप वहां पर अपना स्पीड चेक कर पाएंगे। और ये दोनों चीज बहुत जरूरी है। ना ही सिर्फ एक्यूरेसी अलोन और ना ही सिर्फ स्पीड अलोन आपका एग्जाम में सिलेक्शन करा सकती है। जब ये दोनों कंबाइंड होते हैं एक्यूरेसी और स्पीड, तब जाकर आपका एग्जाम में सिलेक्शन होता है। तो जितने मैक्सिमम मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं उतने मैक्सिमम मॉक दीजिए। अगर आपको लगता है कि सर मैं एक महीने में, जैसे फॉर एग्जांपल आपने एक महीने में 20 मॉक टेस्ट दिए या 25-30 मॉक टेस्ट दिए, तो आई वुड सजेस्ट कि आप उसमें से तीस में से 20 मॉक टेस्ट दीजिए, 20-22 दीजिए। अभी नॉन टेक्निकल के 7-8 मॉक दीजिए आप टेक्निकल क्वेश्चन के। तो इससे आपका जो है वो रिदम कंटिन्यूअसली मेंटेन रहेगा। एंड बेटा इस समय आप थोड़ा सा कंटिन्यू रहिए, इस समय कंटिन्यू रहिए, यानी कि इस समय आप अपनी पर्सनल लाइफ से थोड़ा सा ब्रेक लीजिए। पर्सनल लाइफ से ब्रेक का मतलब ऐसा नहीं कि आप अपने शौक को जीना भूल जाएं, आप अपनी जिंदगी जीना भूल जाएं। एग्जाम के टाइम में आप कितना भी प्रेशर है, आप अपनी लाइफ को जीना बिल्कुल मत भूलें। आप अपने शौक को पूरे करते रहें, अपनी जिंदगी को पूरे करते रहें, अपनी जो फेवरेट चीजें हैं उसको करते रहें। इससे आपका दिमाग क्या होता है ना, इससे आपका दिमाग थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री होता है और आपको सोचने की शक्ति मिलती है। सो बेटा बेसिकली यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको एक तो कंटिन्यू रहना है, रिदम में रहना है, ऊपर से मैक्सिमम मॉक टेस्ट आपको सॉल्व करना है, क्योंकि ये मॉक टेस्ट ही है जो आपको आ, फील दिलाएगा कि आप एग्जाम दे रहे हैं। क्योंकि मॉक टेस्ट में ही आपको पता चलता है कि आपका असली जो लेवल है वो कहां पर आप अटक रहे हैं, कहां पर आप गलती कर रहे हैं, एक्यूरेसी कितनी है, स्पीड कितनी है, तो आपको यहां पर पता चलता रहेगा। <coughs> ठीक है, बाकी आप टेस्ट वगैरह को डेली अटेम्प्ट करते रहें, क्वेश्चन को आप डेली सॉल्व करते रहें। एंड इस समय बेटा ये जो टाइम है ये आपके लिए ऐसा टाइम है जिस समय आप आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज स्ट्रेस फ्री रहें, क्योंकि आपको इस समय आपके चेहरे पर स्माइल जो है वो बहुत जरूरी है। अगर आप स्ट्रेस फ्री रहेंगे तो आप बेहतर क्वेश्चन कर पाएंगे, आप अपनी स्ट्रेटजी को बेहतर प्लान कर पाएंगे और आप बेहतर तैयारी कर पाएंगे। तो ज्यादा कुछ खास आपको करना नहीं है, नॉन टेक्निकल आपको ज्यादा पढ़ते रहना है। जिस भी बुक को आप रेफर कर रहे हैं, टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज आप रेफर कर रहे हैं, टेक्स्ट बुक की बुक आप रेफर कर रहे हैं, आप उसको करते रहिए। बाकी टेक्निकल के आप कोई भी अगर आपको इशू इस समय आ रहा है कि आपका एएलपी का एग्जाम है, आपका टेक्नीशियन का एग्जाम है, आपका जेई का एग्जाम है आगे और पहले नॉन टेक्निकल का सेगमेंट है, तो कोई इशू नहीं है। आप 80 क्वेश्चन 100 क्वेश्चन डेली अटेम्प्ट करिए, 50 क्वेश्चन करिए, बट टेक्निकल को छोड़िए मत, ठीक है यार। 50 क्वेश्चन तो मैं ही आपको करा देता हूँ डेली मास्टर क्लास में, यूट्यूब और मास्टर क्लास में लाके 50 प्लस क्वेश्चन तो हम ही कर लेते हैं डेली। तो आप अगर वो सेशन भी अटेम्प्ट करते हैं और आपसे अपने आप से खुद एक घंटे टेक्निकल पर इस समय मेहनत कर लेते हैं तो आपके लिए अच्छा हो जाएगा। ये तो रहा पहला पॉइंट उन बच्चों के लिए जो RRB JE के लिए फोकस्ड है। अब वो भी बच्चे हैं जो जिनका सीबीटी टू है एसएससी जेई का। अब अगर सीबीटी टू एसएससी जेई का है बेटा तो आपको थोड़ा सा और टाइम बढ़ाना पड़ेगा। जैसे अगर आप चाहते हैं आप नॉन टेक्निकल भी फोकस कर सकते हैं, क्योंकि सीबीटी टू जो है एसएससी जेई का वो प्योर टेक्निकल है, तो उसके लिए आपको पूरा टेक्निकल में डेडिकेट होना पड़ेगा।
तो आप उसके लिए थोड़ा सा टाइम मैनेज करिए। दस घंटे अगर आप पढ़ रहे हैं, ये बाकी को लिए है, आप अपने टाइम को बारह घंटे करिए, जिसमें आप दो घंटे और एक्स्ट्रा टेक्निकल पढ़िए, ठीक है ना। तो क्योंकि देखिए ये आपके लिए, मेरे लिए कहना मुश्किल है, मेरे लिए कहना आसान है, आपके लिए करना मुश्किल है, बट अल्टीमेटली सिलेक्शन अगर आपको चाहिए बेटा तो थोड़ा सा पीड़ा तो लेनी पड़ेगी, थोड़ा सा दर्द तो झेलना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब काम आपको करना है। बाकी जो बच्चे RRB JE वाले हैं वो अभी आप 70% नॉन टेक और 30% टेक पे फोकस रखें, या 60 और 40 का रेशियो कर लें, 60 नॉन टेक और 40% टेक पे फोकस रखें। 100 क्वेश्चन भी आप अगर डेली सॉल्व करते हैं टेक्निकल के तो मोर देन सफिशियंट है अभी फिलहाल के लिए। बाकी जिन बच्चों का सीबीटी टू एसएससी जेई का है वो आप थोड़ा सा पढ़ाई का ड्यूरेशन बढ़ाएं। अगर आप जितना पढ़ाई करते हैं उसे एक दो घंटे ज्यादा पढ़ें, और वो जो ज्यादा बढ़ाएंगे ड्यूरेशन आप उसमें आप टेक को टेक को ज्यादा कवर करें, आई वुड सजेस्ट, क्योंकि आपका पेपर भी अभी एसएससी जेई का सीबीटी टू का है। तो बाकी बेटा देखिए अगर आप देखेंगे तो बाकी अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मेरी डेली क्लास देखिए, अभी जैसे आज भी क्लास होगी शाम को, तो मेरी डेली क्लास चलती है RRB JE के 2024 के पीवाईक्यूज पर आधारित। अगर आप इस क्लास को भी देख लेते हैं तब भी यहाँ से आपको तीस पैंतीस क्वेश्चन डेली मिल ही जाते हैं। बाकी मास्टर क्लास में आपको बीस पच्चीस क्वेश्चन बीस क्वेश्चन राउंड मिल जाते हैं, तो आपके पचास क्वेश्चन राउंड आपके डेली कवर हो जाते हैं। तो इस सेशन में आप जरूर आया करें रात को नौ बजे। यहाँ पर मेरा टेलीग्राम का चैनल भी दिया है, अगर आपको कोई डाउट है बेटा तो आप मुझसे डाउट पूछ सकते हैं। देखिए यहाँ पर मेरा टेलीग्राम का चैनल है राहुल मिश्रा सर टेक्स्ट बुक, ठीक है। बाकी अगर आप कोई परेशानी है, अगर आप टेक्निकल की तैयारी बिल्कुल डिटेल में करना चाहते हैं तो आपके लिए देखिए यहाँ पर RRB JE मैकेनिकल का जीएसपी 2.0 का बैच यहाँ पर आपको मिलेगा, जिसमें आपको पूरे कंसेप्ट के साथ वही फीलिंग आएगी जो आप ऑफलाइन क्लास में आपको फीलिंग आती है। कंसेप्ट मिलेंगे, क्वेश्चंस मिलेंगे, डाउट सॉल्विंग सेशन, हर चैप्टर के एंड होने के बाद आपको एक पीवाईक्यू सेशन मिलेगा और एक डाउट एंड डिस्कशन सेशन मिलेगा आफ्टर एवरी चैप्टर। उसके बाद आपको बुक मिलेंगी, आपको पर्सनल मेंटोर असाइन होंगे, ठीक है ना। ये सब कुछ एडवांटेज आपको यहाँ पर मिलेगा। प्राइसिंग में अगर आप जाएंगे तो बेटा देखिए ये आपको four five four double nine का दिख रहा है, तो यहाँ पर एक कूपन आप अप्लाई करिएगा R Mishra, R M I S H R A, ये कूपन आप यहाँ पर बेसिकली अप्लाई करिएगा और यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे आपको फिर ये फाइव टू डबल नाइन में पड़ जाएगा, जिसकी कॉस्ट जो है वो सत्रह हज़ार रुपये है, यानी कि आपको बारह हज़ार कम प्राइस में मिलेगा। तो आप इससे तैयारी अपनी कर सकते हैं और आप अपने एक स्थान को मजबूत कर सकते हैं RRB JE के सीट में, ठीक है। So thank you so much. जाने से पहले वीडियो को लाइक करके जाइएगा और अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट अपने डालिएगा वीडियो के नीचे, जो भी प्रॉब्लम है मैं आपका कमेंट पढ़ूंगा तो आपका सोल्यूशन जरूर निकालने की कोशिश करूंगा। Thank you so much.